देखिए मुझे लगता है कि किसान जो कह रहे थे उनको कोई विश्वास नहीं था कि इस तरह का कुछ होगा। और वो तो ये जो जहां जहां पर भी किसानों से चर्चा हुई तो वो तो कहते हैं अब हम 2024 तक का इंतजार कर रहे हैं, अब ये लड़ाई लंबी है तो हम 2024 में जवाब देंगे। जो नई सरकार आएगी वो हमारे हिसाब से इन कानूनों को रद्द करेगी और हमारे हिसाब से बनाएगी, क्योंकि वही सरकार आ पाएगी सत्ता में। ये किसानों का मानना था और किसान इस तरह से। आप एक चीज देखिए, इन सब पे हम चर्चा करते वक्त एक चीज क्यों नहीं देखते हैं कि इन कानूनों को लाने का तरीका जो था, आप देखिए कि 2012 में वही भारतीय जनता पार्टी, उसकी नेता प्रतिपक्ष सुषमा स्वराज, नेता विरोधी दल राज्यसभा अरुण जेटली समेत सारे लोग जब कांग्रेस पार्टी की सरकार थी, यूपीए की सरकार थी, जिसमें शरद पवार कृषि मंत्री थे और वो इस पर लाना चाहते थे कारपोरेट के हिसाब से इसी तरह से कुछ, तो जब उस पर चर्चा हुई थी तो इन्होंने खुलकर इसका विरोध भी किया था और इसकी आ, कमियां बताई थी और इसका पूरा इकोनॉमिक मॉडल जो है अरुण जेटली ने समझाया था। सुषमा स्वराज ने कैसे बताया था कि किस तरह से आढ़ती कितना जरूरी है। और आज ये स्थिति है कि भारतीय जनता पार्टी के लोग आढ़तियों को दलाल और जाने क्या और क्या बताते हैं, किसानों को खालिस्तानी और पाकिस्तानी बताते हैं, को, कोई जो है उन्हें चीनी उससे पोषित बताता है, कोई किसी तरह से विदेशी फंडिंग वाला एक पूरा गेम बताता है। तो इस तरह से जब किसानों को बदनाम किया जाता है, किसानों को गुंडा, डकैत, बलात्कारी बताया जाता है, तो ऐसी स्थिति में अचानक एकदम से प्रधानमंत्री का इतना बड़ा हृदय परिवर्तन क्यों हो जाता है? और आप देखिए, जब सरकार आती है तो आते ही नरेंद्र मोदी उस कारपोरेट के हिसाब से कानूनों और चीजों को बनाने की और उसकी तैयारी पे शुरू हो जाते हैं। और अचानक कोविड के दौरान जब पूरा देश, दुनिया कोरोना से लड़ रही थी और संकट से जूझने के लिए काम कर रही थी, अपने सारे फंड सभी ने ट्रांसफर कर रखे थे, सारी नीतियां ट्रांसफर कर रखी थी कि हम सिर्फ जो है कोविड से लड़ने और उसके लिए उसकी दूसरी वेव, तीसरी वेव और चौथी वेव की तैयारी करेंगे। उस समय प्रधानमंत्री कृषि कानूनों से जुड़े, कृषि उससे जुड़े ये तीन कानून लेकर के आते हैं किसानों से जुड़े, और इसमें ला करके एकदम से मनमानी अचानक लेके आते हैं। पहले अध्यादेश लाते हैं, फिर अचानक एकदम से रातों रात कैबिनेट पास कर देती है और रातों रात उस पर ड्राफ्ट तैयार हो जाता है और सुबह जो है संसद में पेश हो जाता है और अगले दिन फिर वो हो जाता है और उसके बाद राज्यसभा में आता है और राज्यसभा में जिस तरह से पास किया जाता है, सब सवालों के घेरे में।
प्रधानमंत्री आज के अपने भाषण में कहते हैं कि उस पर मंथन हुआ, चर्चा हुई, सारी चीजें हुई, बताते हैं। तो कहां पर चर्चा हो गई, कहां मंथन हो गया, क्या हो गया? शायद कारपोरेट के साथ हो गया था या अपने उन लोगों के साथ हो गया था, उस किचन कैबिनेट के साथ हो गया था। तो समझ में नहीं आता ये चर्चा किससे हो गई और किससे हो गया। स्टेक होल्डर से तो हुई नहीं, क्योंकि आरटीआई में भी जवाब में पता चला कि किसानों के साथ कोई चर्चा नहीं हुई, कोई मीटिंग नहीं हुई इसको लेकर। संस-, आ, इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के जवाब में भी ये बात मान ली सरकार ने कि हाँ कोई नहीं हुआ। तो इसका मतलब है स्टेक होल्डर से और किसी से भी चर्चा हुए बिना अचानक एकदम से हो जाता है। ये कानून आने के बाद दो महीने बाद में हरसिमरत बादल इस्तीफा दे देती हैं और कहती हैं कि सब ये तो विरोधी हैं और ये है, क्योंकि पंजाब में कांग्रेस पार्टी ने एक विरोध खड़ा कर दिया था। पंजाब दो महीने पहले ही खड़ा हो गया था और सारा विरोध हो रहा था। राहुल गांधी जाकर के वहां ट्रैक्टर चला करके पंजाब हरियाणा में उसको प्रदर्शन को बढ़ा देते हैं, आंदोलन को बढ़ा देते हैं और ये आंदोलन उसके बाद में वहां से दिल्ली कूच कर जाता है। जब दिल्ली पहुंचता है दिल्ली की सीमा पर, तो उस स्थिति में सरकार और सारे लोग उसके भाजपा के लोग कहते हैं कांग्रेस का आंदोलन है और ये सब पूरा वो है, और लाठी डंडे चलाते हुए वो किसी तरह सबसे लड़ते हुए वो किसान जब वहां पहुंचते हैं तो हरियाणा में जिस तरह से जब सपोर्ट मिलता है तो कहते हैं तो कांग्रेस के लोग सपोर्ट दे रहे हैं और सारी चीजें। बाद में धीरे धीरे ये आंदोलन राष्ट्रीय स्तर पे आ जाता है और पूरे देश के तमाम राज्यों से लोग आकर के निकल करके दिल्ली की सीमाओं पे बैठ जाते हैं। आज भी पंजाब हरियाणा ऐसे राज्य हैं जहां सारे टोल फ्री हैं, क्योंकि किसान वहां बैठा है, किसान का नुमाइंदा बैठा है। हरियाणा में तो बीजेपी की सरकार है, उसकी हिम्मत नहीं हो रही है कि वो खोल दे। पंजाब में तो चलिए कांग्रेस की सरकार है, मान सकते हैं। तो इन सब स्थितियों को आप देख लीजिए। और फिर किसानों ने जिस तरह से आंदोलन को बढ़ाया, जिस तरह से उसके लिए बलिदान दिया, जिस तरह से मरने वालों की संख्या रही, पंजाब सरकार ने मरने वाले हर किसान के परिवार को कंपनसेट किया, उसे नौकरियां दी और दूसरी और सुविधाएं दे रहे हैं। सबको अपॉइंटमेंट लेटर दिए जा चुके हैं सरकारी नौकरियों के। तो आप इनसे समझ सकते हैं कि किस तरीके से। और उसके बाद में आज जब प्रियंका गांधी से कहा जाता है, पूछा जाता है कि आंदोलन में, तो वो कहती है स्पष्ट कि आंदोलन किसान कर रहे थे, इसमें शहादत किसानों ने दी, ये पूरा सब कुछ उन्होंने किया। जब उन्होंने किया तो हम इसका श्रेय कैसे ले सकते हैं? यह तो निश्चित रूप से कांग्रेस समेत पूरी विपक्ष उनको समर्थन दे रही थी, उनका सहायता कर रही थी, लेकिन वो आंदोलन नहीं कर रही थी। आंदोलन किसानों का था और जो जीत भी है वो किसानों की जीत है। तो ये प्रियंका गांधी के कहने का अर्थ निहितार्थ समझना चाहिए। आज प्रधानमंत्री ने जिस तरह से दंभ के अंदाज में इसको वापस लेने की बात कही, इससे लगता है कि उनके अंदर सद्भावना नहीं थी, उन्होंने सद्भावना में वो वापस नहीं लिया है, उनको कहीं से डांट पड़ी है।
उन्हें कहीं से इस बात का डर पैदा हुआ है कि यदि आप ऐसा नहीं करोगे तो ये हो जाएगा। और प्रधानमंत्री हमारे ऐसे हैं जिनके एरोगेंसी और सारी चीजों को पूरा देश और विश्व समझता है और वो जानता है, उनको यदि निजी खतरा ना पैदा हो जाए तो वो कभी भी इस तरह का डिसीजन नहीं ले सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में समझा जा सकता है कि ये सारा डिसीजन जो है सिर्फ और सिर्फ उन कारणों से लिया गया है जो वोट की चोट upchunav में दिखाई दी है और जो भविष्य में दिखाई दे रही है कि यूपी के इलेक्शन में दिखाई देगी और उसके बाद दिखाई देगी।
जी।
लेकिन इससे यह नहीं समझ लेना चाहिए कि यह अंतिम फैसला है। निश्चित रूप से आज वो जिस डर के साथ में वापस ले लेते हैं और वो संसद में भी पास करा देंगे और सारी चीज हो जाएगी, क्योंकि नरेंद्र मोदी कैबिनेट में एक भी मंत्री की यह औकात नहीं है कि वो इनसे सवाल कर सके कि आखिर अब ये वापस क्यों ले रहे हैं, और उनके किसी सदस्य की यह औकात नहीं है जो उनसे कुछ कह सके। तो ऐसी स्थिति में ऐसे एरोगेंट प्रधानमंत्री का यूं झुक जाना आसान नहीं है, सामान्य नहीं है। उसको एक रणनीति का हिस्सा मानना चाहिए और यह मान के चलना चाहिए कि उसके आगे वो कुछ और करने की सोच रखे हैं, लेकिन उसके पहले अपने आप को बचाने का डर है और उसका डर संघ से भी हो सकता है जो उनके आका बैठते हैं, उसका डर उस कारपोरेट से भी हो सकता है।
बिल्कुल।
अभी के अभी आप संभालो, हमारे भी उद्योग, आपको पता होना चाहिए कि पंजाब में रिलायंस और अदानी के जो पावर के कारखाने हैं वो बंद चल रहे हैं, उनके तमाम सारे जो ड्राई पोर्ट है अदानी का वो बंद चल रहा है, उससे जाने कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। तो आप ये समझिए कि हर महीने उनको जाने कै सौ कै हजार करोड़ का नुकसान हो रहा है, उस नुकसान की भी तो उन्हें सोचनी है। तो संभव है ये हुआ हो कि अभी आप करके इसको मैनेज करो, जब ये सरकारों और दूसरी चीजें यहाँ मैनेज हो जाती हैं, यदि पंजाब में हमारी सरकार बन जाती है तो उसके बाद में हम उस ढंग से करेंगे, तो ये भी हो सकता है। तो इन सारी चीजों को लेकर के बड़े लंबे एस्पेक्ट में देखेंगे तो गोदाम अदानी इसके कहाँ बन रहे हैं ये भी देखना पड़ेगा। सबसे ज्यादा गोदाम बनाने का काम जिन जिन राज्यों में चल रहा है वहां पर भी खतरा है। तो इन सारी चीजों को जब आप समाहित करेंगे तो आप पाएंगे कि यह एक रणनीति है और जिसमें नरेंद्र मोदी के आकाओं ने उन्हें निर्देश दिया। यही वजह है सुबह सात बजे तक किसी को नहीं पता था कि क्या होने वाला है।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें ट्विटर पर और लाइक करें facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ newsnasha।